नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg saptahikrashifal। अगस्त के महीने में 20 अगस्त से 26 अगस्त तक का वक्त आपके लिए कैसा रहेगा? देखिए, कन्या राशि में बुध शुक्र ग्रह का गोचर होने जा, जा रहा है और यहाँ पर केतु पहले से विराजमान रहेंगे। इस सप्ताह कन्या राशि में यानी कि अगस्त महीने में बुध शुक्र और केतु की युति होगी। देवगुरु बृहस्पति मंगल के नक्षत्र मृगशिरा में प्रवेश करेंगे और ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव आप के ऊपर क्या पड़ेगा ये तो जानेंगे ही विस्तार से। साथ ही इस सप्ताह देखिए कर्क राशि वालों, ये सप्ताह की जो शुरुआत है ना, समय बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि अभी आपको अपने स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखना होगा। बेवजह की थोड़ी चिंताएँ परेशान कर सकती है। सप्ताह के मध्य तक हर मामले में स्थिरता बनाए रखिए, शांत रहिए और सप्ताह के मध्य के बाद आपकी स्थितियाँ आपके पक्ष में होती दिखेंगी। इस समय लिखा पढ़ी के मामलों में, धन के मामलों में थोड़ा सतर्क रहिएगा। प्रेम संबंध रिश्तों के मामलों में सावधानी बनाए रखिएगा तो ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर दिक्कतें हो सकती है। किसी बड़े बुजुर्ग, किसी मित्र की सलाह से आपको लाभ भी होता दिखेगा। और पूरे सप्ताह अगर आप, चूँकि ढैया भी चल रही है, शनि मंत्र का जप कर लें तो बहुत उत्तम रहेगा आपके लिए, आपको लाभ होता दिखेगा। तो यहाँ पर मन, वाणी, व्यवहार, इन तीनों पर आपको नियंत्रण रखना है, नहीं तो बेवजह की परेशानियाँ आपको परेशान करेंगी। और ऐसे में बेहतर होगा कि छोटी-छोटी बातों को महत्व ना दें, नहीं तो विवाद होगा। और तमाम तरह की उथल-पुथल है, मनचाही जगह पर तबादला, प्रमोशन से जुड़ी खुशखबरी मिल सकती है। अगर आप नौकरी बदलने का विचार कर रहे हैं तो बेहतर अवसर मिलेगा। शासन सत्ता से जुड़े किसी भी मामले को सुलझाते समय वाणी व्यवहार पर कंट्रोल रखें। देखिए, सप्ताह के दूसरे भाग में काम के सिलसिले में यात्रा के योग होंगे। यात्रा के समय अपने स्वास्थ्य का और अपने तमाम सामान का जो आप लेकर चल रहे हैं ना, उनका ख्याल रखिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अच्छा क्या होगा, अपरिचित व्यक्ति से मुलाकात एक नई दिशा दे सकता है और आध्यात्मिक सुकून मिलेगा। खराब क्या होगा, पुरानी नकारात्मक बातों को वर्तमान पर हावी ना होने दे। नज़दीकी व्यक्ति से नहीं तो रिश्ते गड़बड़ हो जाएँगे। नज़दीकी संबंधी से वैवाहिक जीवन में जो भी परेशानियाँ उसको लेकर थोड़ी चिंताएँ हैं। हालाँकि सप्ताह के अंत में आपको थोड़ा ख्याल रखना है, कुछ चीज़ें बेहतर हैं। लव रिलेशनशिप में है तब उनके लिए वक्त जरूर निकालिएगा ताकि रिश्ता और बढ़िया रहे। स्वास्थ्य ठीक रहेगा, लेकिन कार्य की अधिकता है तो थोड़ी थका थकावट होगी। मशीनरी या लोहे से संबंधित कोई कार्य करते हैं तब यहाँ पर थोड़ा सा आपको ज़्यादा ध्यान देना है। लेकिन जो लोग नौकरी के लिए, जो विद्यार्थी हैं, प्रयासरत हैं, उनको कोई खुशखबरी मिलेगी। जॉब प्राप्ति के योग आपके लिए बने हुए हैं। तो अगर आप टीम वर्क में काम करते हैं तो अच्छा है। परिवार में बाहरी लोगों का हस्तक्षेप ना होने दें, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं तो कोई खुशखबरी मिलेगी क्योंकि जॉब प्राप्ति की संभावना है।
22 और 24 तारीख आपके लिए बढ़िया है कुछ चीज़ों को लेकर। और दूसरा, आप धन के मामलों में ठीक है, लेकिन अगर आप अविवाहित हैं तो रिश्ता तय होने या फिर प्रेम विवाह होने की संभावना है। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।